हिजबुल्लाह के पास रूस का ब्रह्मास्त्र, इसके दम पर इजराइल से भिड़ गया। इजराइल ने लेबनान में हिजबुल्लाह के ठिकानों पर लड़ाकू विमानों से निशाना बनाया है। एक दिन पहले ही हिजबुल्लाह ने दावा किया था कि उसने इजराइल पर 300 से ज्यादा रॉकेट दागे थे। लेबनान के विद्रोही संगठन हिजबुल्लाह ने हमले के बाद कहा कि उसने Beirut में अपने कमांडर की हत्या का बदला लेने के लिए इजराइल पर ड्रोन और मिसाइल से हमला कर दिया। उसके ड्रोन और रॉकेट ने Israeli defence system Iron Dome को भी निशाना बनाया है। और दूसरी ओर Israeli defense forces यानी आईडीएफ ने एक बयान में कहा कि हिजबुल्लाह की तरफ से तकरीबन 150 रॉकेट और ड्रोन दागे गए हैं। ज्यादातर को हवा में ही मार गिराया गया। हिजबुल्लाह के हमलों के बाद इजराइल में इमरजेंसी लगा दी गई है। ज्यादा इलाकों में सायरन की आवाज सुनाई दे रही है। हिजबुल्लाह ने इजराइल पर हमले में कत्यूशा रॉकेट का इस्तेमाल किया है। ये रॉकेट सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय से इस्तेमाल होते रहा है और बहुत खतरनाक माना जाता है। आखिर हिजबुल्लाह के पास कत्यूशा जैसे हथियार कैसे पहुंच रहे हैं? उनके पास और कौन-कौन से हथियार हैं? कौन फंडिंग करता है इसके लिए समझते हैं। हिजबुल्लाह के पास कितने लड़ाके हैं? हिजबुल्लाह दुनिया का ऐसा गैर सरकारी संगठन है जिसके पास सबसे ज्यादा सैन्य ताकत है। संगठन दावा करता है कि उसके पास एक लाख से ज्यादा लड़ाके हैं। हालांकि डिफेंस वॉच समेत कई डिफेंस थिंक टैंक का अनुमान है कि हिजबुल्लाह के लड़ाकों की संख्या बीस हजार से पचास हजार के बीच है। वो अपनी क्षमता बढ़ा चढ़ा कर दिखाता है। हिजबुल्लाह के ज्यादातर लड़ाके सीरिया जैसी जगहों पर लड़ चुके हैं और बहुत ही अनुभवी माने जाते हैं। हिजबुल्लाह के पास कौन-कौन से हथियार हैं? डिफेंस थिंक टैंक्स दावा करता है कि हिजबुल्लाह के पास बारह हजार से दो लाख के बीच रॉकेट और मिसाइलें हैं, ज्यादातर छोटी मिसाइलें हैं। इसके अलावा सतह से सतह पर मांग करने वाले रॉकेट भी हैं। कुछ एक्सपर्ट्स तो ये भी दावा करते हैं कि हिजबुल्लाह के पास गाइडेड मिसाइलें भी हैं जो इजराइल के काफी अंदर तक हमला करने में सक्षम है। उसके पास anti tank, anti aircraft, anti ship मिसाइलें और ड्रोन का जखीरा है। कुल मिलाकर हिजबुल्लाह के पास इतने हथियार हैं जितने मिडिल ईस्ट और दुनिया के कई छोटे देशों के पास भी नहीं है। हिजबुल्लाह के पास रूस की कौन सी चीज है? राइटर्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी खुफिया एजेंसी मानती है कि हाल के दिनों में हिजबुल्लाह ने तमाम हथियार जुटाए हैं और पहले के मुकाबले कई गुना ताकतवर हो गया है। हिजबुल्लाह के पास रूस से मिली पावरफुल एंटी शिप मिसाइल भी है। इस मिसाइल का नाम है यघोट और जो जहाज को निशाना बना सकती है। इसकी रेंज 300 किलोमीटर तक है। इन्हीं मिसाइलों के दम पर हिजबुल्लाह अमेरिका से लेकर तमाम पश्चिमी देशों को आंखें दिखाता है।
मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिजबुल्लाह के पास यखोट मिसाइल सीरिया के जरिए आई और करीब एक दशक पहले जब सीरिया में गृह युद्ध चल रहा था तब हिजबुल्लाह ने राष्ट्रपति बशर अल असद का साथ दिया था। खुफिया एजेंसी क्या मानती है? खुफिया एजेंसी कहती है कि इसी दौरान असद के जरिए हिजबुल्लाह के पास ये मिसाइल आई। हालांकि हिजबुल्लाह ने कभी खुलकर नहीं कहा कि उसके यखोट मिसाइल उसके पास है। अब बताती हूं कौन फंडिंग करता है। दुनिया के तमाम देशों ने हिजबुल्लाह को आतंकी संगठन घोषित कर रखा है और बैन लगाया है। साल उन्नीस में अमेरिका ने हिजबुल्लाह को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करार दिया। इसके बाद इजराइल, जर्मनी, सऊदी अरब, अरब लीग और तमाम पश्चिमी देशों ने इन सब पर बैन लगाया और इसके बावजूद हिजबुल्लाह साल दर साल ताकतवर होता गया। हिजबुल्लाह की फंडिंग का मुख्य सोर्स ईरान है, जो पैसे और हथियार दोनों मुहैया कराता है। डिफेंस एक्सपर्ट्स कहते हैं कि तमाम शिया बहुल मुस्लिम देश और संगठन भी हिजबुल्लाह की चोरी चुपके फंडिंग करते हैं और हथियार भी उपलब्ध कराते हैं, इसीलिए हिजबुल्लाह इतना ताकतवर है।